का पालन करता है, वसुधैव कुटुंबकम का। नेक्स्ट ये क्या कहता है, इसमें कुछ देशों के धर्मों के अनुयायियों को शामिल किया गया है, ये चीज भी गलत है। The followers of some countries या followers of some religion, followers of some religions had been included, ऐसा कहना गलत होगा। हैड बीन इंक्लूडेड शामिल किया गया था, हैड बीन इंक्लूडेड ये गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं किया इन्होंने। इंक्लूडेड this, ये तर्क है, सही आ गया, ओके, इसका परमानेंट इलाज कर दो। This argument is baseless and absurd, ये कहना, ये तर्क बिल्कुल गलत है। This argument is baseless, ये गलत है, बेसलेस एंड दूसरा कर दिया इसी के मिलता जुलता वर्ड बेसलेस, और दूसरा जो इसका वर्ड किया वो है आपका अबसर्ड, बेतुका है, कोई तुक नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि साहब किसी को इंक्लूड किया गया है। आखिरी पोजीशन में चल रहा है हमारा ऐसे, ये हमारा बिल्कुल अबसर्ड है, बेसलेस है, ये कहना बिल्कुल गलत है। आगे कहता है इस अधिनियम ने किसी क्षेत्र की सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक स्थिति को कटघरे में खड़ा नहीं किया है। इसमें हमने सब कुछ कह दिया कि किसी का ये मिसबिलीफ हो, ऐसा भी नहीं है। This act has not, नहीं किया है, हैज not put क्या क्या, वो सारी चीजें बुला लो एक साथ। पहला है आपका social, cultural and religious condition into dock. Social सामाजिक, रिलीजियस धार्मिक एंड सांस्कृतिक कल्चरल, कल्चरल जो भी है सोशल, रिलीजियस और कल्चरल है, कंडीशंस इनटू डॉक, ऐसी किसी भी स्थिति को कटघरे में यानी क्वेश्चन मार्क नहीं किया है, कंडीशंस इनटू डॉक। इन तीनों चीजों में से किसी को भी, चाहे वो सोशल हो या रिलीजियस हो या कल्चरल हो, किसी को भी आपके कटघरे में खड़ा नहीं किया है। हालांकि अधिनियम पूरे देश में लागू कर दिया गया है। Although this act is imposed in the entire city, although एक कंजक्शन हमारा, although this act has been imposed in the entire city, पूरे देश में लागू कर दिया गया है, एक साथ किया गया है, साइमल्टेनियसली लागू किया एंटायर कंट्री, पूरे देश में एक साथ। फिर क्या हुआ, बांग्लादेशी शरणार्थी इसका पुरजोर विरोध कर रहे हैं, बांग्लादेशी रेफ्यूजीज, क्योंकि लगता है कि शायद कुछ गड़बड़ होगा।
उनके हक मारे जाएंगे। Bangladeshi refugees are protesting against, protest के साथ प्रपोजिशन अगेंस्ट आएगा, protesting against this act, this act जोरदार गजब का, वीमेंटली, इसका जोरदार विरोध कर रहे हैं बांग्लादेशी रेफ्यूजीज। उन्हें लगता है कि शायद उनका कोई ना कोई हर्ट, कोई ना कोई चीज उनकी हर्ट होगी, ऐसा उनका मानना है। ये बात 16 सच है। This is a truism, एक बार फिर आपके सामने ऐसे में घूम रहा है। This is truism, this is truism that, क्या दैट, ये बात 16 सच है कि उनको स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा रहा। उन्हें किस बात का डर है? They are not being berefted of, तीसरा वर्ड ले लो, they are, ऐसे में आप they are not being berefted of, आपने डिप्राइव को यूज किया, आपने बिरेफ्टेड, आपने डिवोट को यूज किया, डिप्राइव को यूज किया। They are not being berefted of their liberty, उनको उनकी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा रहा है। और लेकिन लोगों को अविश्वास और भ्रम के नाम पर भड़काया जा रहा है। ये पॉलिटिकल लोगों का है। The people are being incited, आप ऐसे में चल रहे हैं बहुत अच्छे से, पैसिव प्रेजेंट कंटिन्यूअस की। The people are being incited, incited किसके नाम पर? इन the name of, दो चीजों के नाम पर, in the name of disbelief और illusion, in the name of disbelief, भ्रम और अविश्वास के नाम पर उनको भड़काया जा रहा है। ये हमारा ये पैराग्राफ कह रहा है। This act complies with और फॉलोज वसुधैव कुटुंबकम, यानी पूरे भारत को एक साथ लेके चल रहा है। The followers of some religion had been included, ऐसा किया गया था, ये गलत है। This argument is baseless and absurd. This act has not put social, religious and cultural condition into doubt. इससे किसी भी चीज को हर्ट नहीं किया है, आइदर वो सोशल है, रिलीजियस है, कल्चरल है। Although this act has been imposed in the entire country, हालांकि पूरे देश में लागू हो चुका है, पर इसमें एक पर को Bangladeshi refugee are protesting against this act vehemently, कि वो इस एक्ट का पुरजोर विरोध कर रहे हैं। This is truism, ये बात बिल्कुल सच है, सोना ने सच है। That they are not being berefted of their liberty, passive में आप उनको उनकी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा रहा है। The people are being incited, लोगों को भड़काया जा रहा है, in the name of disbelief and illusion.
और लास्ट में हम इसका कंक्लूजन दे रहे हैं, हिंसक विद्रोह केवल घटिया और तुच्छ राजनीति का प्रतीक है और कुछ नहीं। हिंसक विद्रोह, वायलेंट जो विद्रोह होते हैं, जो होते हैं वो से आपका एक तुच्छ और घटिया राजनीति का प्रतीक है। हिंसक विद्रोह incited in the name of disbelief and illusion. They are not being entire country vehemently, यानी पुरजोर, ये देखो VHEMENTLY, हिंसक विद्रोह जो है वॉयलेंस रेबेल, वॉयलेंस रेबेल है जो आपके हिंसक विद्रोह है वो क्या है? Is relic of sordid and trivial politics. Is relic, relic का मतलब प्रतीक, रिलीक ऑफ किसका प्रतीक है वो देख लीजिए आप, sordid and trivial politics, sordid घटिया, sordid and trivial, trivial politics, ये साथ ही रहेगा, वर्ड जुड़ेगा नहीं, छोड़ना नहीं है। अच्छाई में करेंगे तो कुछ और ले लेंगे, बुराई में करेंगे तो दोनों को साथ रखना है। सॉर्डिड एंड ट्रिवियल पॉलिटिक्स। फिर इस कानून से उलझन वाली दशा को मजबूत और पारदर्शी बना दिया गया है। यही हम कहना चाहते हैं कि इस कानून से आपकी क्या बना दिया गया, मजबूत और पारदर्शी बना दिया गया है। आप बोलोगे this act, या यूं कर लो रॉबस्ट, कॉम्प्लिकेटेड करो पहले, उलझन वाली दशा, complicated condition has been converted into, बना दिया गया है, बदल दिया गया है, हैज बीन कन्वर्टेड इनटू। बहुत अच्छे दो वर्ड, दो पॉजिटिव वर्ड। पहला है आपका मजबूत, robust and transparent, robust and transparent, robust and transparent by this act. यही इसका कंक्लूजन है कि जितने भी आपके कॉम्प्लिकेशंस थे वो हटा दिए गए हैं इस कानून से। Complicated condition has been converted into robust and transparent by this act. उनको मजबूत बना दिया गया है, उनको पारदर्शी बना दिया गया है इस कानून के द्वारा। और और तर्क और वितर्कों के बाद 12 दिसंबर 19 को ये विधेयक एक कानून बन गया है। This legislation has been enacted act, enacted या इनेक्ट को बनाना था, has been imposed as, लागू कर दिया गया है, imposed as act, एक कानून की तरह इसको लागू कर दिया गया है। ऑन डेट याद रखनी है, ऑन 12 दिसंबर, ये पूछ भी सकता अगला, 2019, after all arguments and disarguments, सारी पंचायती करने के बाद, after all arguments and disarguments, after all arguments and disarguments, 12 दिसंबर 2019 को ये कानून बन गया जिसका हमने डिस्कशन किया एज ए CAA, disarguments. 12 दिसंबर 2019 को सभी आर्गुमेंट और डिसआर्गुमेंट के बाद ये लेजिस्लेशन, ये आपका विधेयक एक कानून के रूप में लागू हो गया है, जिसका नाम हमने डिस्कस किया सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट 2019। सारे हमने डिस्कशन किए, पॉइंट डाले, ड्रॉबैक्स डाले, पॉजिटिव पॉइंट डाले और हमारा ऐसे समाप्ति की ओर चला गया। चलिए नेक्स्ट ऐसे आने की पूरी संभावना, बहुत अच्छा, ये तीन जगह काम करेगा, आपको भी बता देता हूँ। यदि रोबोट आ जाए तो इसके कंटेंट काम कर जाएंगे, यदि ड्रोन टेक्निक आ गई तो इसके कंटेंट काम कर जाएंगे, यदि डिजिटल इंडिया आ गया इसके कंटेंट काम कर जाएंगे, यदि ई गवर्नेंस आ गया इसके कंटेंट काम कर जाएंगे। इसलिए आप इसको कनेक्शन में लेंगे किसी न किसी वे में, तो इसके कंटेंट 5-6 ऐसे भी घूमेंगे। टाइटल वो कुछ भी दे सकता है, टाइटल पे हमको देना, हमको कंटेंट को घुमाने की कैपेसिटी, टाइटल वो इसमें से कोई सा भी घुमा सकता है। रोबोट आ गया, ड्रोन भी ले सकता है इस बार, क्योंकि ड्रोन अभी तक आया नहीं, तो साइंस में उठाएगा तो ड्रोन को भी उठा सकता है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी क्या है। तो देखिए आप आ रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, आने की संभावना लगभग 90%। तो देखिए पहले साइंस के बारे में बताते हैं, फिर आते हैं एआई पर। एआई बिना तो कुछ है ही नहीं, जो पढ़ रहे हैं वो एआई हमारा। देखिए आजकल पूरा विश्व आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारा नेक्स्ट ऐसे पार्ट नंबर फर्स्ट है, किसी भी साइंस के ऐसे में ही घूम जाएगा। कृत्रिम बुद्धिमत्ता जिसे कहते हैं, हिंदी में थोड़ा सा टिपिकल नाम है एआई, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। पूरा नाम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसके बिना जिंदगी की कल्पना करना, घर की रसोई से लेकर अंतरिक्ष तक कल्पना करना असंभव है। घर की रसोई बोल रहा हूँ, सबसे हमारे जिंदगी का पार्ट जहाँ स्टार्ट होता है वहाँ से लेके स्पेस तक एआई एआई एआई।
हमने टेक्निकल लैंग्वेज को बदला है एक एडिटर की लैंग्वेज में। वो देखिए आप, पूरी टेक्निकल लैंग्वेज है, कंप्यूटर की लैंग्वेज है, हमें कोई कंप्यूटर साइंस का पेपर नहीं दे रहे, ऐसे लिख रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं देखिए आप। आजकल पूरा विश्व दिन दुगनी रात चौगुनी गति से तरक्की कर रहा है, सही बात है। Now A days से वाक्य शुरू किया, साइंस के बारे में आ रहे हैं हम, थोड़ा इंट्रोडक्शन साइंस का, तभी तो AI आएगी। Nowadays the entire world is progressing, बनाते चलिए मन में ताकि आपको थोड़ी सी आज से प्रैक्टिस चालू हो जाए। एंटायर वर्ल्ड, पूरा विश्व प्रगति कर रहा है, is progressing, आराम से वर्ब को लाइए, प्रोग्रेसिंग, वर्ब आ गई प्रोग्रेसिंग। कैसे कर रहा है? दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर रहा है। यहाँ पर सीधा फ्रेज को यूज करेंगे ताकि एक लाइन में 10 वर्ड एक साथ आ जाए, और जरूरी भी है, कोई हम एक्स्ट्रा रिडंडेंट नहीं करें। By leaps and bounds, by leaps and bounds. Science की इंपॉर्टेंस दिखाएंगे साइंस में, पहले आपको उसका बैकग्राउंड लाना है। बाय लीप्स एंड बाउंड्स ऐसा हमने कहा। Nowadays the entire world is progressing by leaps and bounds, सही बात है। अद्भुत विज्ञान मानव जीवन के नींव का पत्थर बन चुका है। अद्भुत ही है, ईश्वर के बाद कोई दूसरी चीज है तो that is science. हम जो पढ़ रहे हैं वो क्या है? एआई की टेक्निक तो है। ये जो ऑनलाइन क्लासेस जारी है क्या एआई टेक्निक है? इनको जिंदगी से निकाल दो, कौन से एआई काम करेगा? इनडोमिटेबल साइंस, अद्वितीय विज्ञान, अद्वितीय विज्ञान हैज बिकम, हमारे नींव का पत्थर बन चुका है। जरूरी है, इसके बिना क्या है जिंदगी दी। हैज बिकम, हैज के साथ वर्ब की third form. Indomitable science has become, क्या बन चुका है? नींव का पत्थर, कॉर्नर स्टोन। हम साइंस की लैंग्वेज को एडिटोरियल में बदल रहे हैं, कॉर्नर स्टोन, क्योंकि देखिए आप इसका हिंदी में पढ़ना के पर ऐसे आपके समझ में नहीं आएगा लिखे क्या। टोटल कंप्यूटर लैंग्वेज जो पॉसिबल नहीं, लिखना ही पॉसिबल नहीं है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने वैज्ञानिक युग में नया कदम रख दिया है, एक नया कदम रख दिया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैज, एक शॉर्ट फॉर्म में सब कुछ कहना है अपन, एक बात में 100 बातों को लिखना है, फालतू की कोई भी चीज नहीं लिखनी है कभी भी किसी भी ऐसे में, ना लीगल पेपर में, वो लिखो जो रिक्वायर्ड है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैज पुट, एक नया कदम रख दिया है, न्यू भी कर सकते हैं, नेसेंट भी कर सकते हैं, नेसेंट भी नया, न्यू भी नया। स्टेप कहाँ रख दिया है ये और पूछ लो इससे। इन साइंटिफिक एरा, एक वैज्ञानिक युग में रखा तो साइंटिफिक एरा भी है। आज से 15 साल पहले तो एआई नहीं था, कंप्यूटर था, लेकिन एआई की टेक्निक तो अब धीरे धीरे डेवलप हुई है। साइंटिफिक एरा, अपन पहले पैराग्राफ में साइंस की भूमिका बता रहे हैं, साइंस का इंट्रोडक्शन दे रहे हैं हम पहले पैराग्राफ में। एआई तो उसका बाद का पार्ट है, तो पहले आप उसका बैकग्राउंड लिखेंगे एक दो पैराग्राफ में कि बेसिकली है क्या।
Artificial intelligence has put new and nascent step in scientific era, एक नए युग में कदम रख दिया है और इस नई तकनीक ने मानव सपनों और ख्वाबों को एक, इस नई तकनीक ने जो एआई जिसे आप कह रहे हैं, this no voice, no voice भी होती है नहीं, no voice technique, this no voice technique क्या की है, मानव सपनों को एक नई उड़ान दी है। हैज गिवन ए नई फ्लाइट, इस नई तकनीक ने मानव सपनों को एक नई, देखो नई नहीं चल रहा है इस पैराग्राफ में, चार नए तो आ गए, देखते हैं। This technique has given दिया है, और प्रेजेंट परफेक्ट ज्यादा काम में आ रहा है यहाँ पे, इस चीज को नोटिस करिए, प्रेजेंट परफेक्ट ही काम में आया ज्यादा है। हैज गिवन, क्या गिवन, एक नई उड़ान, ए नई फ्लाइट, नई के चार वर्ड ले लिए मैंने यहाँ पर, नई फ्लाइट, एक नई उड़ान दी है किसको, मानव सपनों को, मानव के ख्वाबों को। टू ह्यूमंस, सरियल्स भी कर सकते हैं और ड्रीम्स भी कर सकते हैं। सपने याद आए तो ड्रीम्स कर देना, ख्वाब याद आए तो सरियल्स कर देना। सरियल ख्वाब उर्दू का वर्ड है, सपने आपके जिसे कहते हैं हिंदी का वर्ड है। देखिए हैज का प्रयोग किया है, साइंस की इंपॉर्टेंस बताई है अपन ने यहाँ पर, शब्दों को फालतू यूज नहीं किया है, सिर्फ लिमिटेड वर्ड्स में साइंस को अपन इंपॉर्टेंस दे रही है। एआई तो यहीं से डेवलप होगा ना, तो पहले साइंस। Now it is, आजकल the entire world is progressing, प्रगति कर रहा है, बाय लीप्स एंड बाउंड, दिन दुगनी रात चौगुनी। यहाँ पढ़ा रहे हैं, क्लास कहीं जा रही है, एआई का कमाल। Indomitable science has become corner stone, एक नींव का पत्थर बन चुका है। Artificial intelligence has put new और nascent step in scientific era. इस एआई ने इस वैज्ञानिक युग में एक नया कदम रख दिया है। साइंटिफिक एरा तो बहुत पहले आ चुका है, एआई अब आया है। This novel technique, नई technique has given a नई फ्लाइट, एक नई उड़ान टू ह्यूमन सरियल्स, मानवीय ख्वाबों को, इंसान के ख्वाबों को। साइंस की इंपॉर्टेंस <coughs> बतानी है, इसमें से कोई भी आ जाए, रोबोट आ जाए, <coughs> ड्रोन आ जाए, डिजिटल इंडिया आ जाए, ई गवर्नेंस आ जाए, या टेक्निक से मिलता जुलता कोई भी ऐसे आ जाए, तो पहले साइंस की इंपॉर्टेंस बतानी, उसके बाद आप जो भी अगला जो कहना चाहता है। एआई तकनीक ने रोजगार के अवसरों को तकनीकी क्षेत्र में नया आयाम दिया है। जबकि लोग कहते हैं कि रोजगार के अवसर खत्म, कैसे खत्म किए, बढ़ाए इससे तो आज जितने रोजगार टेक्निकल ने दे रखे हैं उतने रोजगार तो किसी और फील्ड में है ही नहीं। एआई टेक्निक हमने बहुत सारे रोजगार दिए हैं, फालतू की लैंग्वेज यूज नहीं करे, आयाम दिया है, आयाम का मतलब उसको बढ़ा दिया है। Has provided प्रोवाइडेड ए दिया है, हैज प्रोवाइडेड, यहाँ पर नई की जगह गजब का कर लेना, शानदार आयाम दिया है, आयाम क्या शानदार बड़ा अच्छा लगता है। प्रोवाइडेड ए ट्रीमेंडस मैग्नीट्यूड, इस वर्ड को साथ ही कर देना। अब आप किसी भी ऐसे भी यूज करो तो साथ ही यूज करोगे, जिससे आयाम अकेला नहीं रहेगा, उसका एडजेक्टिव उसके साथ हमेशा के लिए दे दो। एक ट्रीमेंडस मैग्नीट्यूड दिया है। एआई तकनीक ने एक शानदार आयाम दिया है। किसको आयाम दिया है? To opportunities of employment, to opportunities of अवसर, अपॉर्चुनिटीज ऑफ एम्प्लॉयमेंट्स। हर जगह लोग कहते हैं साहब ये तो रोजगार खा गया, कितने रोजगार खा गया, 10 खा गया तो इसे 100 रोजगार दिया है। टू अपॉर्चुनिटीज ऑफ एम्प्लॉयमेंट्स, रोजगार के अवसरों को इसने शानदार आयाम दिया है, एक शानदार फायदा दिया। इन फील्ड ऑफ टेक्निक, क्या in field of, in every field कर दो, not technique, technique यहाँ आर्मी दे दिया, इन एवरी फील्ड, प्रत्येक क्षेत्र में एआई टेक्निक ने एक गजब का आयाम दिया है, एक शानदार आयाम दिया है। किसको? रोजगार के अवसरों को। एआई टेक्निक में आज जितने टेक्निकल हैंड रोजगार में हैं, उतना तो पूरे विश्व में सारे रोजगारों को मिला दे तो रोजगार नहीं है। जबकि लोग इसका कंट्राडिक्शन करते कि तो रोजगार खा गया, कहां से खा गया, दे दिया इसने तो। टेक्निकल ऐसे को हम बदल रहे हैं एडिटोरियल लैंग्वेज में, वो देखिए आप। एआई तकनीक ने मानवीय कार्यों को पूर्ण रूप से आच्छादित कर दिया है। आच्छादित करने का मतलब होता है पूरा कंट्रोल इसने अपने हाथ में ले लिया है। पहले यहाँ पर एक काला बोर्ड हुआ करता था और एक हाथ में चौक हुआ करती थी। अब क्लासरूम एक डिजिटल चीज है और ऑनलाइन है। देखो कितना चेंज हो गया, ये हम कहना चाहते हैं। एआई तकनीक ने मानवीय कार्यों को पूर्ण रूप से आच्छादित कर दिया है। आच्छादित का मतलब है अपने कंट्रोल में ले लिया है। इसे ज्यादातर प्रेजेंट परफेक्ट काम में आ रहा है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना इसका कि टेंस कौन सा यूज होगा। एआई टेक्निक हैज आच्छादित कर दिया यानी अपने कंट्रोल में है, वर्ड आपके पास है, ओवरलैप्ड, आच्छादित करने का मतलब है कंट्रोल अपने पास, उसे ढक दिया है पूरी तरीके से। हैज ओवरलैप्ड, किसको ओवरलैप्ड कर दिया है? ह्यूमन वर्क, जितने भी मानवीय कार्य थे, ह्यूमन वर्क। पहले हमको रिजर्वेशन करवाना होता था, लाइन में लगते थे, अब कहाँ है, ऑनलाइन घर पे बैठे रिजर्वेशन हो जाता है। ह्यूमन वर्क थरोली। बैंक से पैसा निकलवाना था, लाइन में लगते थे, 2 घंटे खराब होते थे, अब कुछ नहीं, एक क्लिक किया, पैसे आ भी गए, पैसे चले भी गए और कुछ पता भी नहीं। कितनी एनर्जी सेव होती है। बैंक गए, शायद आपको और मेरे को 2, 4, 5 साल तो हो गए हुए कोरोना के बाद तो बैंक के दर्शन ही नहीं हुए। और पहले लाइन में लगते थे, चेक लगाते थे, नंबर आता जब आता, पूरा दिन मतलब पैसे निकलवाने और जमा कराने भी चला जाता था उस समय। अब कुछ नहीं है, सब कुछ ऑनलाइन है, सब कुछ एआई है। इस प्रकार ये नई तकनीक हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुकी है। सही बात है, महत्वपूर्ण क्या, जिंदगी ये बन चुकी है। This new technique has become This, यहाँ पर न्यू टेक्निक अविश्वसनीय करो, इनक्रेडिबल, this incredible, ये अविश्वसनीय टेक्निक हैज बिकम, हैज वो चल रहा है यहाँ पर, बन चुकी है, इसमें पूरा परफेक्ट भी लिखा गया है, ये हैज बिकम अभिन्न अंग, पार्ट एंड पार्सल, अभिन्न अंग बन चुकी है, part and parcel of our life. Content को समझते हुए अब आप उस रेंज में आ गए जहां पर आपको कंटेंट को समझ के खुद दिमाग में प्रिंट करना है। Part and parcel of our life, of our life, बिल्कुल सही बात है। एआई बिना हम सांस भी नहीं ले सकते, वो पोजीशन आ गई है। पार्ट एंड पार्सल बन चुकी है एआई हमारे जीवन का। और देखिए आप, डिजिटल उपकरण और मजबूत इंटरनेट इस तकनीक की आधारशिला है। ये लाइन बहुत जरूरी है। एक टेक्निकल लाइन है, टेक्निकल लाइन को लिखना भी बहुत जरूरी है क्योंकि ऐसे ही आपका टेक्निकल है, साइंस पर आधारित है, तो एक आधा वर्डिंग, एक आधी लाइन तो साइंस को देंगे ही देंगे। कुछ नहीं है कॉमन, बस थोड़ा साइंस लैंग्वेज है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट आपके सामने रखा हुआ है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स, लैपटॉप है, माइक है, स्क्रीन है, एंड अभी क्या ऑटोमेटिक काम कर रहा है क्या? नहीं, इसके साथ एक मजबूत इंटरनेट होना चाहिए। ये आपके और मेरे मोबाइल के इंटरनेट से नहीं चलेगा। अच्छा वाईफाई होगा तो ये काम करेगा। रॉबस्ट इंटरनेट, इसको शो करना जरूरी है क्योंकि टेक्निकल लैंग्वेज है। अब थोड़ा सा टेक्निकल हमने लिखा, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, एक लाइन। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स, ये लैपटॉप, ये आपका ये सब digital instrument and robust internet are foundation stone, एक नींव का पत्थर है, आधारशिला यही है। ये नहीं होगी तो सारी एआई की बातें करना व्यर्थ है। फाउंडेशन स्टोन आधारशिला है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट जो आपके सामने है, रोबस्ट इंटरनेट जो आपके सामने है, आर फाउंडेशन स्टोन एक आपकी आधारशिला है of this incredible technique, of this miraculous कर दो, चमत्कारी, क्यों उधर अपने miraculous, MIRCUL, miraculous technique, मतलब कोई भी एडजेक्टिव लगाओ ना उसे मिलता जुलता ही लगाना है। एडजेक्टिव लगा दो वर्ड बढ़ते हैं एक साथ, तो यार तो आप डेवलप ही कर लोगे। एडजेक्टिव लगा के लिखना है और वो गलत नहीं लिख रहे हो, फालतू चीज लिख रहे हो, मोटा छोटा लिख दिया। टेक्निक के साथ चमत्कारिक वर्ड लिखेंगे तो जायज है, जायज वर्ड तो लिखेंगे ही। This miraculous technique, तो दो चीज हमने थोड़ा सा उसको लिखा साइंस के लैंग्वेज में कि digital instrument and robust internet are foundation stone of this miraculous technique. फिर आगे चलिए, हमने इसको कहा ये तकनीक कंप्यूटर और मशीनों को इंसानों की तरह सोचने को मजबूर करती है। बस यही हम बार बार कह रहे हैं कि बेसिकली इसके डेफिनेशन में आ रहे हैं। This new technique, और भी कोई मिलता जुलता वर्ड आ जाए तो वो लिख देना। This new technique क्या करती है, मजबूर करती है उसको, जो हम कमांड देंगे वही यूज करेगा वो। कंपील्स मजबूर करती है, क्या मजबूर करती है? This new companies computer को मजबूर करती है इंसानों की तरह सोचने के लिए। किस किस को? कंप्यूटर और मशीन्स को, लैपटॉप को। कंपील्स कंप्यूटर, कंप्यूटर्स आ गया एंड मशीन्स आ गई, सारी मशीन जितनी भी है टेक्निकल है आपकी सारी मशीन्स, दिया कमांड और काम करने लग जाती है। This new technique compels computer and machine to think, सोचने के लिए, to think as human brain, एक मानवीय दिमाग की तरह, to think human brain, to think human brain. एक चीज इंपॉर्टेंट कर लेना, थिंक के साथ, अभी मेरा हाथ भी स्लिप होने वाला था, थिंक के साथ एज नहीं आएगा। ये ग्रामर का बहुत शानदार पॉइंट है। थिंक के साथ मेरी भी एज लगाने की इच्छा हो रही थी पर रुक गया, ग्रामर याद आ गई, थिंक के साथ एज नहीं आएगा सही ग्रामर में। जैसे I think you as intelligent person, as नहीं आएगा, बहुत रुक गया हाथ, ग्रामर वहां पर रुकने को तैयार है। यदि आप इसका दूसरा वर्ड भी करोगे कंसिडर, वो भी नहीं करेगा, उसको भी ऐसे प्रॉब्लम है, कंसिडर के साथ भी एज नहीं आएगा। हाँ, इसके अलावा पॉन्डर यूज कर लो इसका सोचने का, फिर एज लगा दो चलेगा, मगर थिंक और कंसिडर आपके एज का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये टेक्निक है क्या? ये टेक्निक एक तो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट और रोबस्ट इंटरनेट का शानदार कॉम्बिनेशन है, पहली बात। ये हमारी जिंदगी का अभिन्न हिस्सा बन चुका है, दूसरी बात। और तीसरी बात, ये क्या करती है, ये मजबूर करती है एक मशीन को इंसानों से भी ज़्यादा सोचने के लिए। इंसानों की तरह तो बहुत छोटा वर्ड रह गया, ये तो इंसानों से भी ऊपर जाती है। आप कंप्यूटराइज चेस खेलना, वो 2 मिनट में हरा देगा आपको। अपन कंप्यूटर से चेस खेलते हैं, लैपटॉप पर चेस खेलते हैं, 2 मिनट में हरा देता है। क्यों? क्योंकि उसका ब्रेन हालांकि सेट इंसान नहीं किया है, लेकिन फिर भी वो हरा देता है, क्योंकि उसका सोचने की कैपेसिटी अपने से 1000 गुना ज़्यादा है और हर सिनेरियो में है। बहुत अच्छा है। ऐसे एआई एक क्रांतिकारी कदम है जो जटिल समस्याओं को पल भर में हल कर देता है। बहुत अच्छी लाइन, ये लाइन लिखनी पड़ेगी हमें किसी भी डिजिटल वाले में, डिजिटल का कोई भी ऐसे आएगा, AI is a revolutionary, revolutionary एक क्रांतिकारी कदम है, एक रेवोल्यूशनरी कदम है, एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है। AI is a revolutionary step, बहुत ये वर्ड तो लिखना ही पड़ेगा। क्रांतिकारी कदम है, विच जो सॉल्व करता है, विच लाओ कंजक्शन, विच लाओ उसके बाद वर्ब, सॉल्व भी कर सकते हो, हल करता है, और कॉप्स विथ भी कर सकते हो, जो भी याद आ जाए उस वक्त। कॉप्स विथ भी हल करना, सॉल्व भी हल करना। एआई एक क्रांतिकारी कदम है जो हल करता है, किसको हल करता है? कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज, जटिल समस्याओं को। कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज, जितनी भी जटिल समस्याएं, कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज, इतनी आसानी आजकल तो कार भी चेक जो होती है वो एआई टेक्निक से होती है। आजकल तो कलर पेंट भी बनता है तो एआई टेक्निक से बनता है। कोई ऐसी चीज ही नहीं जिसमें एआई टेक्निक हो। इश्यूज पल भर में, in a moment, in a jiffy, in a jiffy, एक झटके में, एक क्षण में। क्या कार में प्रॉब्लम है, घर से बता देता है कंप्यूटर ये प्रॉब्लम है, ऐसे नहीं उसके पूरे इंजन को खोलेगा वो, नो। फिर एआई ने शिक्षा, इंजीनियरिंग, व्यवसाय और चिकित्सा के मौसम के क्षेत्र में सबको एक साथ लपेट दिया। गलत ज्यादा वर्ड यूज करके हमें वहां पर वर्बेटिज्म को यूज नहीं करना है, सबको एक साथ लपेट दिया। कुछ स्पेशल बातें होगी वो लिख देंगे। एआई टेक्निक हैज मुकाम हासिल किया है, यानी मुकाम हासिल करने का मतलब है शानदार जगह को गेन करना। मेड शेल्फ, एक मुकाम हासिल कर लिया है, मेड the shelf कर देना क्योंकि फ्रेज में द आता है। मेड the shelf, एक हैज के साथ हैज चल रहा है इसमें, टोटल ऐसे में हैज ही ज्यादा यूज हो रहा है, हैज है। AI technique has made the shelf, एक मुकाम हासिल किया है, एक जगह हासिल बनाई है, एक प्रतिष्ठा बनाई है। इन the world, पूरे विश्व में, इन the world, पूरे विश्व में। इसके संबंधित कौन कौन से सेक्टर, एक दो को गिना देते हैं, ज्यादा नहीं गिनाएंगे। रिगार्डिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्यादा हमें वर्बेटिज्म को यूज नहीं करना है। रिगार्डिंग इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग तो एआई का दूसरा नाम है, जितने भी पुल बनते हैं इंजीनियरिंग। मेडिकल को कर ही नहीं सकते, मेडिकल रोबोट ऑपरेशन होता है आजकल, सब कुछ कंप्यूटर पे चलता है, सब कुछ लैपटॉप पे चलता है। इंजीनियरिंग, मेडिकल और मेडिकल हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, जितने जिंदगी के प्रोफेशन है हमारे, पेंट तक आ गया, पेंट से छोटा तो क्या होगा, पेंट की दुकान में भी यही टेक्निक काम करती है। प्रोफेशन आ गया, मेडिकल आ गया, इंजीनियरिंग आ गया, और आपका मौसम क्षेत्र, जितना भी बारिश आएगी कि नहीं आएगी, मौसम क्षेत्र आएगा, मौसम के फील्ड आ गया, and in field of weather, मौसम का जो क्षेत्र है इन फील्ड ऑफ वेदर। बहुत शानदार ऐसे चल रहा है, टेक्निक ऐसे चल रहा है एडिटोरियल लैंग्वेज में, इन फील्ड ऑफ वेदर। यदि किसी ऐसे पर आपने लिखा हुआ नहीं है तो वहां पर कंटेंट कॉल करना बहुत मुश्किल हो जाता है, कंटेंट ही नहीं आते कि लिखे क्या, लिखा हुआ है फिर प्रॉब्लम नहीं है, फिर तो ब्रेन ऐसा आपको कमांड देगा कि ऑटोमेटिक आपके आ जाएंगे। फिर क्या कहता है, एआई एक ब्रह्मास्त्र का काम करेगा, सही बात है। AI will work as a sure fire weapon, ये तो हमारा स्टैंडर्ड वर्ड बन चुका है। एआई will करेगा वर्क एज ब्रह्मास्त्र की तरह, ब्रह्मास्त्र लिखना चाहो तो वो लिख देना, लेकिन इसका असली नाम है श्योर फायर वेपन।
एक ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा, श्योर फायर वेपन की तरह काम करेगा, एक ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा। एआई ही हम कह चुके हैं। And give a new wings to our life, मानव जीवन को एक नए पंख देगा। एंड ये <coughs> V1 है, यहाँ भी V1 आएगा। गिव, वहां आपने न्यू फ्लाइट किया था, यहाँ न्यू विंग्स कर दिया, New wings to human life, मानव जीवन को एक नए पंख, एक नई उड़ान देगा एआई। और देगा क्या, दे रहा है। इसके बिना जीवन को कल्पना करना एक सेकंड भी मुश्किल है। जिंदगी की सुबह होती है तो एआई से और खत्म होता है तो एआई पे। पूरा जीवन हमारा एक मोबाइल जैसे एक छोटे से उसमें आ गया इंस्ट्रूमेंट में, पूरा जीवन ही है, सब कुछ इसमें है। देखिए आप खुद ही देखिए। ये तकनीक प्रतिक्रियात्मक, मजबूत स्मृति, अद्वितीय मस्तिष्क चेतन पर कार्य करती है। इस लाइन को इंपॉर्टेंट कर लो, हिंदी में भी एज वेल एज इंग्लिश में भी। किताबों में इसको बहुत गलत तरीके से लिख रखा है, आदमी पागल हो जाए पढ़ता पढ़ता, हमने एक लाइन में समेट दिया। ये तकनीक प्रतिक्रियात्मक, मजबूत स्मृति और अद्वितीय मस्तिष्क चेतन पर कार्य करती है। पहले लिख लो आराम से, इस लाइन को हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको लिखना ही लिखना है। This technique, तीन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट। ये तकनीक क्या करती है? वर्क्स ऑन, इस धरातल पर काम करती है। वर्क्स ऑन सरफेस ऑफ, इस धरातल पर काम करती है। कौन कौन से धरातल? हिंदी में भी इंपॉर्टेंट, इंग्लिश में भी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले तो प्रतिक्रियात्मक, रिएक्टिव, जैसे सेंसर काम करता है, वो मान लो आग का वो है, जैसे धुआं उठेगी वो सायरन करने लग जाता है। क्या है? रिएक्टिव है, प्रतिक्रिया देता है। कोई भी एक्सीडेंट होने वाला है वो बीप करने लग जाता है कि साहब बीपिंग करने जा, रिएक्टिव है। कुछ भी होगा रिएक्शन देगा वो, किससे ज्यादा हुआ तो खतरा है, रिएक्टिव है, प्रतिक्रियात्मक है। दूसरा, बहुत मजबूत स्मृति है। खेल लो आप शतरंज का खेल खेल लेना भी उसके साथ, 2 मिनट में हरा देगा आपको, 2 मिनट भी ज्यादा है। रॉबस्ट मेमोरी, बहुत मजबूत स्मृति है, एक बार कमांड फिट कर दिया तो जिंदगी में नहीं भूलेगा। एआई टेक्निक करता किस चीज पर काम है? पहला आपने कहा, पहला आपने रिएक्टिव, रॉबस्ट मेमोरी एंड, और तीसरा अद्वितीय मस्तिष्क चेतन पर। ऐसा अद्वितीय मस्तिष्क चेतन है जो हमारा तो फिर भी परेशान हो जाता है, ये कभी परेशान नहीं होता है। इनडोमिटेबल, पिछली बार लिख दिया तो इसका भाई बुला लो, एग्जाम्पलरी। एग्जाम्पलरी इसका मतलब भी अद्वितीय, जिसका कोई कंपैरिजन ना हो, जिसका कोई सानी ना हो, अद्वितीय बोल सकते हैं आप, जिसकी कोई बराबरी ना कर सके, वो पर्सन, वो टेक्निक, वो चीज, वो आपकी मीनिंग इंडोमिटेबल और एग्जाम्पलरी कहलाती है। तीन वर्ड को प्रिंट कर लो, रिएक्टिव, रॉबस्ट मेमोरी और एग्जाम्पलरी। एग्जाम्पलरी अद्वितीय, आपका मस्तिष्क चेतन, आपका मेंटल अवेयरनेस।
बहुत गजब का मेंटल अवेयरनेस होता है इसका। कमांड तो दे दिया खत्म, उसके बाद ही हिलेगा नहीं। हम फिर भी हिल सकते हैं, उपचुक हो सकते हैं, गलत सोच सकते हैं, गलत डिसीजन कर सकते हैं, ये नहीं करेगा। इसको 2 2 4 की मैथमेटिक्स सिखा दी, प्रोग्रामिंग सिखा दी तो ये हिलेगा नहीं। तो आपने कहा इसके तीन चीजों को याद रखना है। This technique works on surface of reactive, robust memory and indomitable exemplary mental awareness. प्रतिक्रियात्मक, मजबूत स्मृति, सशक्त स्मृति और अद्वितीय मानसिक चेतना पर काम करता है। हिंदी में भी इस लाइन को इंपॉर्टेंट कर लेना। ये तकनीक प्रतिक्रियात्मक, मजबूत, अद्वितीय मस्तिष्क चेतन पर कार्य करता है। और फिर अगला भी डेटा बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, जिसको हमें शो करना पड़ेगा। ये इस तकनीक को विकास के धरातल पर उतारने के लिए एलवी और एस्प्रिट कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। एलवी ब्रिटेन ने शुरू किया था, एस्प्रिट अमेरिका ने शुरू किया था। मैंने दोनों को लिखा नहीं क्योंकि शब्द बढ़ते हैं सिर्फ बेकार के। प्रोजेक्ट का नाम लिखना जरूरी है। पहला है एलवी एंड दूसरा जो अमेरिका ने शुरू किया था वो है एस्प्रिट। पहला है एलवी, दूसरा है एस्प्रिट। ये दोनों इससे कनेक्टेड है, नाम देना बहुत जरूरी है। प्रोग्राम्स हैड बीन, एलवी और एस्प्रिट प्रोग्राम्स हैड बीन, पैसे में जाएंगे आप। प्रोग्राम्स हैड बीन शुरुआत की गई थी एलवी ब्रिटेन का, यदि वहां पर कुछ लिखना पड़े, एस्प्रिट अमेरिका का। हैड बीन शुरू की गई थी एआई को <coughs> धरातल देने के लिए। हैड बीन स्टार्टेड, शुरुआत हुई थी, <coughs> शुरुआत की गई थी काहे के लिए, वो हम शो करते हैं। टू लैंड this technique, धरातल पर उतारने के लिए। आकाश में उड़ रहा था, धरातल पे, टू लैंड, लैंड यानी धरातल पे उतारना, आपका रियलिटी पे लाना। लैंड this technique, बहुत इनके याद रखना, ये लास्ट का पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट। इस टेक्निक को धरातल पर उतारने के लिए एलवी और एस्प्रिट प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी। एलवी ब्रिटेन ने शुरू किया था, एस्प्रिट अमेरिका ने शुरू किया था। <coughs> दोनों कार्यक्रम हमारे कनेक्टेड हैं एआई से। अभी दो कार्यक्रम और आएंगे, वो भारत सरकार ने शुरू किए थे, वो अगले पार्ट में आएंगे। यहाँ पर एलवी और एस्प्रिट को इंपॉर्टेंट कर लेना। LV and ESPRIT programs had been started to land this technique, धरती पर उतारने के लिए, लैंड करवाने के लिए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मानव बुद्धि की शानदार प्रतिलिपि है, ऐसी प्रतिलिपि है जिसके बारे में हम कुछ कह ही नहीं सकते। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस is tremendous, पीछे लिख लिया, वर्ड को चेंज करना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक शानदार प्रतिलिपि है। सारी गाथा गाने के बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस is बहुत ही गजब की प्रतिलिपि है, बहुत ही शानदार इसकी प्रतिलिपि है ह्यूमन ब्रेन की। इसमें आप मैग्नीफिसेंट स्टूपेंडस कर दो शानदार के लिए, या स्प्लेंडर कर दो, हीरो होंडा का मॉडल याद रह जाएगा। स्प्लेंडर रेप्लिक, निर्जीव संज्ञाओं में कोई किसी की प्रतिलिपि होता है तो ऐसी चीजों के लिए रेप्लिक यूज करते हैं। शानदार रेप्लिक है, शानदार प्रतिलिपि है, हूबहू प्रतिलिपि है, स्प्लेंडर प्रतिलिपि है एक इंसानी ब्रेन की। वैसे तो प्रतिलिपि क्या है, इंसानी ब्रेन से तो बहुत ऊपर चलता है ये, लेकिन डेवलप तो इंसान नहीं किया है ना, तो उससे ऊपर तो हम जाएंगे नहीं। कंट्रोल भी वही करता है, कमांड भी वही देता है। तो artificial intelligence splendor replica of human wit और ह्यूमन ब्रेन, मानवीय बुद्धि की। चेस का जो प्रोग्राम बनाया वो उसने बनाया, लेकिन चैलेंज भी उसी को कर देता है कि आ तूने ही मुझे बनाया और तेरे को ही मैं हराऊंगा। बहुत शानदार प्रेजेंटेशन। यदि ऐसे ऐसे आ गए, अब बताओ विदाउट कंटेंट आप क्या लिख पाते? ऐसे ऐसे आ गए तो विदाउट कंटेंट कहाँ जाएगा? ऐसे आप खुद सोचिए कि यहाँ पर एलबी का पता नहीं, एस्प्लिट का पता नहीं, प्रोग्राम का पता नहीं, हमें सब कुछ आता है, अच्छी अंग्रेजी आती है तो हम लिख सकते हैं क्या? जरूरी है कंटेंट, कंटेंट की जगह डेटा, डेटा की जगह लैंग्वेज, लैंग्वेज की जगह हर चीज़ अपनी जगह जरूरी। तो एआई का last presentation, AI will work as surefire weapon and give new wings to human life. The technique works on surface of reactive, robust memory and indomitable exemplary mental awareness. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट, उसकी अगली लाइन बहुत important. LV and SP programs had been started to land, उतारने के लिए this technique, इस टेक्निक को, और artificial intelligence is splendor replica of human wit and brain. <coughs> Clear? ये जितने भी ऐसे मैं कर रहा हूँ अशोक घोट के चले जाना, 99% कह रहा हूँ, 99, बाकी तो ईश्वर है। 99% अपन बहुत अच्छे मार्क्स लाएंगे और दोनों।